हां जी सश्यकाल जी सारा नू स्वागते तोड़ा पंजाब दे सब तो बड़े यूटीव प्लाटपॉर्म ते जीदा नाम है जी पंजाब अड़ा 24-7 ठीके जी मेरा नाम है मुस्कान कश्यप ते जी में कि तो नू पता है कि अपनी डेली क्लास लग दिये जी बारा वजे स पाइंस दी सॉरी जी आज थोड़ा लेट होगे थोड़े किन्ने मिंट लेट होगे आप छे-सातों मिंट लेट होगे जी कोई गाल नीजी माफी चानने यसी थोड़े तो बट अपा जल्दी तो जल्दी आपकाम नू स्टार्ट कर देने तब फिर आज दा सेशन जल्दी जी शेयर कर दो लाइक कर दो ते जिन्ना ने भी हले तक चैनल नू सब्सक्राइब नहीं किता इस चैनल नू सब्सक्राइब कर लो हां जी सबनू गुड़ आफ्टरनून सब नू सश्यकाल तब अपा अज दा कम शुरू कर दें यां आपका कर नूमली की कर रहे हुने साइ किता ही होना तो चलो जी अग्गे कर दें यां अग्गे कर दें यां तो मतलब पहला कोशन आ गया है तो डी स्क्रीन दे उपर तो पहला कोशन ते आन्दो की है जी डाल्टनीजम इस नेम राफर तो विच आफ दे फॉलिविंग डिस आउडर्डर अस दिस नेम वस कैप्ट लुटिन ओनर ऑव जान डिल्टन दाफादर ओफ आटोमिक ठेवरी तक कोशन देखो जी तियान नाल देखो कहनों की छीज़ा सब्तो पेहराया ड्लाइंजम की चीज़ा ते नेम कीणियों राफर किता गें इन चारां दे विच्छो कहनों दिस आदे जीनु नाम दिता गय गया कि जो जॉन डेल्टन है ओ कौन है फादर आफ अटामिक थियोरी मतलब दो गल्ला तो उन्हों पता लगी है फादर आफ अटामिक थियोरी तो जी आप्शन की आएगा डिफनेस कलर ब्लाइडनेस नाइट ब्लाइडनेस या फिर एस्टिगमेटीजम चारा चो दस्व आं और कहे रहे घी ज जलो जी तो नतत्ति दिनने जो टुम है ने लियुक्त किलर कशलने जानदाओ है की लगफ्ध सब्सक्राइब करद फ्रक्रताओं जाटो अ अमःे कहा जाना करा आटाओं से फीजल नहीं जानदीcollet घु McGांडि मतलब अगर ऐढेड । घ्रीन कलर हैं अगर तो नूं अगर तो नों रिड और ग्रीन कलर ब्लैक नजर आंदए टेश्द मींस की हो सकत Gym इस अजए चलो इसलिए कि कलर लाइणनेश हो सकती है तो चलो लिकाण डेख्लेने की होने वाले खियो अग्गे देख्ले Miche जीनू color blindness है तो आ देखो colorful picture वी उनू की नजर आएगी अपने को black and white या फे dark नजर आएगी जी गल समझ आगी कि black आ देखो जी रंग प्रंगे जी अपने को रंग ने ठीक है colors है fruits है उनू जीनू color blindness सी तो उनू ए दी था ए दिख रहे हैं सी एकी है normal आई एकी है normal आई मतलब अगर किसे नॉर्मल आई है जी में कि मेंनू सारे colors visible ने ते आहा की है जीनू हो रखी है color blindness की हो रखी है color blindness की कहरें voice not clear किसे हो नूँ भी दिक्कत आ रही है जी कि अग्गे देख दें कि अग्गे आ देखो जी की और एजवी के color देखो आ और इजिनल colors है बट जीनू color पनाईने सोयं दी उनू इस तरह दा भी दिख दा मतलब colors distinguish करंदे विच भी दिक्कत हुंदी है की हुंदी है color दा रॉला कित्तो शुरू हुंदा है color दा रॉला शुरू हुंदा है अपनी आइस तो आइस देविच आपने की हुंदा है रटीना हुंदा है ते रटीना विच अपने को दो तरह दे आपने रटीना है कोन सेल्स करता है colors नूपर सीव मतलब जीदे कौन सेल्स प्रापरली वर्क कर रहे ने इट मींस की होएगी और नूं मतलब अगर प्रापरली वक कर रहे तह इट मीस ओनू सारे रंग प्रापरली नजर आंगे इन्नी गाल समझ आगई शबनू छीक है केंदे डिस्टर्बेंस इन वॉइस शाशा दी वॉइस की चलो जी एक मिंट में देख लेनी है एक मिंट एक मिंट जस्ट बेट करो हूँ चैक करो जी अवाज आरे सब नू प्रॉपर ली पूझ चैक कर लो चलो जी देखो जी यह हो गया अग्ये गार देया अपना अगला कोशिन अगला कोशिन स्क्रीन वलतीयां दो की है अगला कोशिन दपोल्यो मिलीटीज poliomillitis known as polio can they jino ki polio de naam naalwi jana ya janda hai is caused by is caused by ki entero entero virus caused by entero virus which causes paralyzes of muscles okay this virus has a particular affinity to particular affinity to mature nache ki no कि अधिए पॉलियो वाइरस है उग कीणूँ ज्यादा इफेक्ट कर दिन देड़े करके ओं बमारी एक मेजर बिमारी बन जान दिए दस्तोजी दस्तोजी तटांसवर आना शुरू हो रहे हैं कि रुकसार दांसवर आया है कि परम्जीत कौर कह रहे है बी देख देप सारे बागी आंसर भी दया करो सारे देज सारे आंसर दया करो जल्दी यल्दी सेशन नूँ शेयर कार दो ताकि वाद तो वाद जने जुड सकन ते इस तो नूँ पता होना चाहिए कि साइंस दी क्लास किन्नी की इंपॉर्टेंट है तो जी मैं कि सारे कह रहे ने तो आंसर एंदा की हो जाएगा नर्व सेल्स ओफ स्पाइनल कॉड मतलब एक कीनू इफेक्ट जागा करदा है नर्व सेल्स ओफ स्पाइनल कॉड तो नूँ पोलियो बारे भी पता ही है ठीक है नॉमली चिर्डरन नू हुंदा सी ठीक है हूं तब बहुत कट गया मतलब नेगलीजिबल हो गया है पोलियो उस बमारी नो आपकी नाम दिनने हैं पोली हो ता कुछ इस तरह दा कुछ हो जान दा है मतलब कुछ भी किसे दी हैंची प्रॉब्लम आज मतलब बॉडी पार्ट देविच प्रॉब्लम आ जान दिये तो चलो जी चलो जी अगला कोशन देखो विच अमंग फॉलविंग प्ले यह देविच अल्कोहल यूजंडे तो दसो ना वी चुकेडा मतलब मीजर पार्ट प्ले करदा है लोल प्ले करदा है की देविच अफ और्कोहल पाई जानदी है तो ओन देविच मेजर रोल की नहींदा है देखो जी बैकटेडिया प्रोटोजोवा वाइरस या फिर आंस्वर एंदा की होएगा कि तांस्वर आने शुरू हो गया भी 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 सारे भी कैने मैं प्रेशर बहुत ज्यादा हो रहे है दमाग ते जल्दी जल्दी टाइम लंगी आंदा देखो जी तोड़े लिए बैनी फीशिल गाल है कि पेपर पहला हो रहे है क्योंकि लेट जिननी लेट उन्दा पेपर उनना ही तुस्य टिल छट देन टिपड़ आई हमेशा प्रेशर देविची हुंदी आधी तो नहीं स्कूष्वर चार मीने वाद पेपर है तो तुस्य पढ़ना नहीं सी है तेड में लाद बीबी लिर्य बिलकुल गलत है तोकई आनसर देने शूरु कारते एस्ट तब दुलकुल सही है जी एस्ट poses ब्रेड मोल्ड वेख्या होना ठीक है ब्रेड दे विच भी इस्ट नाल मतलब उनू किता जानदा है ते जिमे की चलो कुडियानों शौंक होनदा है कि मतब करे कुकिंग करन दा ते उनना ने पटूरे वगएरे बनाए होनगे ठीक है तो उनना सी जिमे भी उजेडी फलफीने सबस्क्राइब इस खाया है कि रूफीन अगिता जानटा हंदा तो यस्ट करके अगए हो हुं के खमीर हाई नो कह सकते हैं इंगलीज चेनों इस्ट कह दिन ने तो चलो जी अगगे लिए देखने हैं किदा लो घून दे लो जी इस्ट इविए लिएसाधे और देखलो जी लोजी सोनू बत्वाल ने कहता कि जड़ी स्ट्रॉम उन्दीया वह 8.2 एलकोहल उन्दीया चलो जी वधिया गाल है उन्दीया ताहिए वधिया चलो आज आएगा जी इस्ट एलकोहल देच ते आद एक विए कम आई यंदे कम आके एलकोहल देच जे इस्ट वगएरा सब बन बंदा इदना गाल समझ आगी चलो जी गाल समझ आगी चलो अगला कोशन देखलो क्यारे एफर्स ओफ विच आप दो फॉलविंग साइंटिस लेट दा गॉवर्मेंट अफ इंडिया तो सेट अप सेंटर फोर डी एनने फिंगर प्रिंटिंग और डाइगनोस्टिक्स क नी के फिंगर प्रिंटिंग आबर यहोड नंळी पूंगी पहला हांशलो कि पूछ किया हर प्रीज सिंग क्या ले पेपर दी डेट आगी जी उता पता ही है आगी ताहीं तो पड़ाया जा रहे हैं तुसी नहीं पड़ रहे एदा त्या आना लांस वर्दो एदा कि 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 लोजु सोनुन कहता बदिया हुंदिये वियर एना थे एक्सपीरियंस बहुत तगडा लागधा है बट कोई गाल नी कोश्चन वलते हां देलो चीक है है देखो की है एफिट्स विच आफ दो फॉल्विंग ते केंदे एंदे चे की आंस्वर आएगा किसे ने आंस्वर नहीं देता बाकि ने गल्ला सारी हैने कर लिया एंसवर दो जे आंस्वर हicular सारतव कि होड़ा थे टेसर पाता्य है तो नहीं पता यहां गल्ला मारिया उन्हार लाल जी आजएगा जी अग्ये देख दें अघ है यह देख लो बंदेरी शेकल भी पछान लो इस zak ciao चे चलो जी हों दासनी पहले डिये ने फिंगर प्रिंटिंग बारे दासना तुनों फेरा पिक्चर दखावांगे टेके डी ने फिंगर प्रिंटिंग ना मतलब इत्थे एह या कि मतलब किसे दे डी ने तो पचान जाना जी मैं कि तुसे देख्या हो ना कि किसे बच्चे दे मतलब डी एन ने तो पता लग जानदा है कि फदर कौन यहूं चीज नना ना लिखता सी जी डी एन फिंगयर प्रिंटिंग लिखाईiao मैंच्टीजर ऐसे देखके कि नहीं मैंच कर रहा है कि नहीं मैंच कर रहा हैं तो कि दीने México ही ना काम देता है नहीं दी जटक्चर किदा हुं दियतुत स्ट्क्चर Inc । पुच इस तरह देखो इस तरह दुопас तो नजर भी आ रहे हो ना ते अंदर वेच कुछ इस तरह दियां स्ट्रेंड उन दिया ने तो नोगने इक वर डिन इस्ट्रक्चर भी दिखाना चांदी सी तो चेक कर लो जी डीन ने दी स्ट्रक्चर तो चलो जी फिर अपने बारे पढ लेने हैं ठीक है जी इन दे बारे प एसनोन पोर डेफलापिंग भी यूनीक वे होनि साइंसेंट ट जयां देवोच DC जेब पृuine कोष्न बान सकते कि हां डीने फिंगर परिंटिंग 份 ऍली सी ओार आ मतलब इने केडा इंस्सिट्योट मतलब तैयार किते सी देख लो जी डायरेक्ट वर कि दा Center for Cellular and Molecular Biology तब पहला पॉइंट ता यह हो गया कि यह कौन है डायरेक्टर है तब चलो जी देखो फिर एनु की कादे वास्ते जानेया जान्दा है developing a unique way for dna finger printing कहने कर सके ठीक है dna printing का सके ठीक है and has been accepted मतलब हर इकने इस चीज़नों accept भी किता मतलब एन यह कि उन्हें देखे चाड़ता कोई मन्नी नहीं आंदा ओने सारे ने इस चीज़नों verify करके इन्हों मन्निया ठीक है की ने किता सी इंडियन कोट्स as valid in forensic evidence मतलब कदे वी forensic मतलब कोई वी cases वगएर आंदे ने ठीक है कोई murder case आ गया कुछ भी आ गया ठीक है उत्थे एद्दा दे चीज़न दी लोड पेंदी है कि की दा मतलब dna matching वगएर दी लोड पेंदी है तो देखो तो forensic evidence दी तरह इस finger printing नो यूज किता जा सक्दा है तो paternity determination एक ही कारदा paternity determination कर दे मोई दस्या सी ना कि एक बच्चे दे DNA तो पता लग जाना है कि ओसदा फादर कौन है क्योंकि father ते मतलब बच्चे दे जो DNA होंदा हो सेम होंदा है कि होंदा है मतलब सेम होंदा है अग्गे देखो ते मतलब verification वगरा भी सारी check हो गई ते मतलब ए ट्रिक मतलब ए जो method बनाया कदो गया सी देखो this technique was used केंदे ए टेकनीक किते यूज होई सी during the probe into the Rajiv Gandhi murder case मतलब Rajiv Gandhi murder case दे विच इस technique नो यूज किता गया सी ओकेंदे कि देखो this new technique promoted the government to set up the center for dna ने यह भी promote कारता की की होएगा center for dna finger printing and diagnostic मतलब एदा अलग ही center बना दिता जाएगा जीन देख सिर्फ और से dna finger printing होएगी ता इन आवला question most important सी मतलब most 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 तुसी जिनने मर्जी मोस्त लगा लो ओना most important सी ता आवला question समझ आ गया सबनू या फिर नहीं आया जस्ट एक वार दास्जों में नो एक वार दास्जों में नो कि हले क्लार के पेपर देट नहीं आई आजएगी आगाल समझ आगी तो एक वार दास्जों फिर अगला question कर लांगे चलो जी सबनू समझ आगी तो चलो कर लेने अगला question अगला question ते आंदो which of the following is not a feature of organism in the class mammalia mammalia की हुं दिया जी एक और्गनीजम दी class हुं दिया जी में की अपने कोल fishes लई pieces class हुं दिया ते birds लई में थे लिख देनी है fishes दी class नो की के आ जान्दा है pieces pieces okay ते अपने कोल होर की हुं दै में हले की दास के हाँ birds दी class नो के आ जान्दा है birds दी class नो के आ जान्दा एव से human beings अनिमल्स human beings अनिमल्स दी category नो रख्या जान्दा है mammalia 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 mammals okay तो दसो जी दसो जी इना विचो केड़ी फीचर नहीं है फीचर ता सारे दस जिन्दे है पर यह दसो केड़ी नहीं है तो ओ दस ने अपना की कह रहे डी एन ने दी फुल फॉर्म हां जी डी ने दी फुल फॉर्म डी ऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसीड हुं दिये बिल्कुल सही जवाब दे रहे हूं तुसी इदा अंस्वत दो जी नहीं दा जवाब देना है नहीं दा जवाब देना है तो मैं इक गल गरंटी नाल कह सकती हैं जी ने मेरा सेल वाला चेप्टर समझ रख्या जीने बायो दी क्लास लगाई सी ओ ये सथ सई जवाब देगा थे हले तक किसी दावी सई जवाब नहीं आया हले तक नहीं आया किसी दावी सई जवाब हले तक आंस्वर गलत आ रहे सब्दा नहीं जी तुसी गलत दे रहे हूँ मैं उहीं कहारी जिन्ना ने बायो पड़ी सी मेरे तो हूँ यूट्यूब दे उपर सेल वाला चैप्टर अटेंड किता सी उन्दा ते गलत हो ही नहीं सकदा तो लव जी सिर्फ एक जने दा विदूशी विदूशी नाम है अगला है परमजीत कोर दा अंसर सही आया है अमरित कौर दाशल सही ए हरपरीद सिंग जी पीपीज सी दे एक्जाम पंजाबी चे नहीं हों दे पि चलो जी मैं दा दिन ये दा अंसर की आएगा चिटिन चिटिन इंदा सेल मेंब्रेन ओ वो कम ले तुन्हू किनी वार दस्या जटाओ चीटीन है यो प्लांट मतलब जो की किटे विछ पाई जान दी आजिमल्स दे सेल विछ नहीं पाई जान दी चीटिन चीटिन हुँथ इजिवर्ट फंजाई दी घूब संजाई दी सेल वॉल्ड नू केहा जान दा है ii chi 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 to mi ii chi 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 देने ओनना विछ मैमरी ग्लैंड उन्देने ओके तुसी काव देख्या होने तुन मिल्क दिन दी है बफेलो हो गई टिक है तो गोट हो गई तो ओनना ओ की कार देने मिल्क प्रेड्यूस कर देने अगला ओप्शन भी दो मैमरेन बाउंड नुक्ली यस मतलब इन्दे कोल नुक्ली अधी यह तो जड़िया श्पाइनल कोड होगी नउप कॉर्ड मुहीं किया जान दै ते की हुंदिया जी अंदरो हॉलो हुंदी यह हाँ पॉइंट च्लोज्य गेए सिर्फ और जितन वाला गलत की है ऩो चेटें सिर्फ और म्मउस समझ आया है या नहीं आया हुँचन समझ आया या नहीं आया चलो सम्झ आ गए तेक लेनके अग्गे वेख लेने हैं अगला देखो consider the following आ देते मिक्का ग्रेफाइट सलफर human body केंदे विच अमंग दा फॉलविंग इस आर इलेक्ट्रिकल कंड़क्टर केंदे की इनना चो केड़े इलेक्ट्रिकल कंड़क्टर है गया तब मीका ग्रेफाइट सलफर या फिर human body चलो जी दासदो जी दासदो हुन तुसी दसओंगे बहुत हो गया हुन तुसी दसओ सारे आंसर मैं ही कराते दो मिंट अपावी सां ले लिए उनने चर आंसर पहला महत प्रीदा आ गया है ए मतलब वान टू एंड फोर बाकी दसओ सोन नुझी पुछरे चितिन कि हुन्द है फंजाई ली सेल वाल नू चितिन केहा जानदा है प्लांट दी सेलवॉल बनी हुंदी है सेल्बॉलोज नाल से फंजाही दी बनी हुंदी है चिटेन नाल भाग ति बेक्टीरिया दी बनी हुंदी है पैप्टीडो ग्लाइकोन ते चलो जी आंस्वर कोई सिदा ए आ रहे है किसे दा बी आ रहे है किसे दा डी आ रहे है मतलब ए बी सी सारे बोलते इत्थे बस ऑप्शन भी कमी सी नहीं था उन्ना ने सारे ने नन ऑफ दीज भी ला देना से टिक ता एने विच देखो जी सिर्फ और सिर्फ सलफर नहीं करता क्योंकि सलफर किया एक नॉन मेटल है ते नॉन मेटल्स आर नॉट गुड कंड़क्टर आफ सब्सक्राइब लेक्ति सिटी या फिर नॉट कंड़क्टर अफ इल्यक्टि सिटी तो मतलब मीटा ग्रे फाइट घुमिन बॉड़ी हुन जिधो करेंट लाग देता तो फिर करेंट थो बॉड़ी चो पास हुने ताहीं होता तो लगगया ना अगर नहीं पास हुन दा कंड बंदी कारबंदा एलोट्रॉप हुंदा है कारबंदा की हुंदा है एलोट्रॉप हुंदा है ते एवी गुड़ कंड़क्टर हुंदा है की हुंदा है जी गुड़ कंड़क्टर आफ इलेक्ट्रिसीटी और इलेक्ट्रिसीटी आप दसां ग्रेफाइट की हुंदी है आ जड गुट कंड़क्टर ओफ एलेक्टिसिटी हुन देने ता मतलब वान टू एंट फोर वाला आप्शन नंबर ए आप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है जी रुकसार जी कह रहें सब्सक्राइब वार विच भी करेंट अंदा बहुत बार देखो जी कंडा में करेंट सिर्फ और सिर्फ पानी गर के होंदा है अगर तो डिक कंड़ देवच पानी जावडे ता उदे विच्छों करेंट फ्लो करना शुरू हो जानता है वैसे नहीं कि यह पंजाबी लेंगवेचे करवाओ कुछ नहीं समझ आंद मैं पंजाबी मैं फार्सी थोड़ा बोली या निया मैं पंजाबी बोली या निया होर केड़ी लेंगवेच यही दिये दोनू देखो जी मैं तोनू कोश्चन इंग्लीज देविच तार रख रही हैं क्योंकि सब्सक्राइब कोश्चन में इंग्लीज रख दियां समझा तोनू मैं पंजाब बीचे दिन नहीं है चलो जी अग्गे कर दें अग्गे कर दें आ देखो जी एन ऑब्जेक्ट इस एक्जिक्यूटिंग यूनिफर्म देखो जी मैं थोड़ा लेवल अप किता है क्योंकि मै सोच देखो मैंननों मैंसी पेपर ची टाइम पे ता मैं होली होली लेवल चबंगी बट हुन की है की मतलब टाइम बहुत काट रहें तो पहला ही लेवल चक्कना पर ता करके मैं तो नूल लेवल मतलब आपकर कि कोश्चन समझा रही है तो चलो जी और ऑबजेक्ट इस एग कॉंस्टेंट रहन गया है कि कर दें भी बोड़ते पंजाबी करवा हूं मतलब कोश्चन पंजाबी चे लिख दो तुसी एक कहना चाहा रहे हूं कि यह जवाब दो जी गल्ला तुसी बद्दू मार देओं जदो तुन मैं कहूंगे न कोई काम में हैगा तो फिर तुसी चुप कर जोंगे गल्ला तुन बद्दू हों दिया है पहला पढ़ा ही वाल ते आन देलो लास दे तुन पांसात मिंट दिन नहीं है ना कि तुसी गल् चले ते आटलीस्ट पढ़ लो भौ ता हिमांशू दा अंसर आगया स्पीड गुरमीद दा आगया स्पीड विलोसीटी महग प्रीत आगया सी सो नू कहने नु आईडिया वदीया गगंं किल्द कह रहे ए मैप प्रीत कह रहे स्पीड ते अक्सलरेशन शुबम कह रहे सी उन्स वर आएगा ता स्पीड स Kitchen विल वीलॉसिटी आफिलरेशन है यह सरो स्पीड रहेगी सिर्फ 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 और सिल्फ स्पीड रहेगी तुन इधर रίζन समझाने रीजन समझाने लाओ जी और देखो जी मान लो uniform circular motion कर रहा है एगे Okay ता uniform circular motion है तेरी speed same रहेगी okay speed same रहेगी बट जो great velocity है एख हर पॉइंट ए चेंज उन दिए कि में कि में चेंज उन्दी है तो नूँ दाज़िन ने आ ए ते हुने आ एंता खड़ना भी नहीं मैं इत्धे समझा देनी रहा जी आके मलो ऑप्जेक्ट ऑप्जेक्ट जा रहे एकश्यली जो सरकुलर मोशन ओछ हुदा आ है ,onu एक्चुली सरकल देविच नहीं हो रहे हैं उन्द जाना ओ कि दर जाना है सिद्धा ही चान दाओ दि डाइरेक्शन सिद्धे नूँ उन्दी है बट सेंटर देविच इक सेंट्री पीटल फॉर्स लग रही हुं दियों जो की उसनों खिच लें दिया तो दर पात ए हो जान द सेंटरी पीटल फॉर्स नूँ खिच लें दीया है तो एस कारके की हो जानदा है कि वो सरकल देविच रोटेट करना शुरू हो जानदा है तो एदे नाल की पता लग देविच चलो स्पीड तैंगी पर हर पॉइंट ते डाइरेक्शन की हो रही है चेंज हो रही है तो नू स्पीड ता कॉंस्टेंट रहेगी चेंज हों करके वेलासिटी डिफ्रेंट हो जान दी है ति इस तुपन करके के लिफ oh जान्दा है कि एक्सेलपरेशन भी ट्रफेंट रहेचित है क्यूंकि एक्सेलरेशन ना फॉरमला कि होंद tartot विलासिटी की हुंदिया जी चेंज इन विलासिटी तक कॉंस्टेंट सिर्फ की रहेगी जी स्पीड कॉंस्टेंट की रहेगी जी स्पीड इन्नी गल सबनू समझ आ गई या नहीं आई एक बार दास्दो सबनू समझ आ गई या नहीं आई चलो जी अग्गे कर लेने हैं देखो जी टोटल इंटर्नल रफ्लेक्शन वोड है पिन अउनल इफ कैन दे टोटल इंटर्नल रफ्लेक्शन कदोई कदो होई गी तत्यान देलू और रेट चलो जी टुके मारो मारो मैं देख दी ओने चर तोटे टुके तत्यान देलूगे है बी कह रहे है कोई कह रहे है कोई कह रहे है कोई कह रहे है बी कोई कह रहे है डी मतलब हले तक सही आंस्वर किसे दा भी नहीं आया किसे दा चलो जी देखो तुक्के मार ले बाद दू दे तुसी चलो जी अपार देख लेने करना की ये इंदे चे देखो की हुंद है जदो वी जदो वी अपने को total internal reflection हो रही हुं दिया सų सघ्रेटर जांदी है तो मतलब पहला की हो गया एह वाला ohus t buck सभर 50hertz घ्राइणा टोटल रिंटरन रॉफ्लेक्षं समल जा दिया है अक्चली रंक टोधी लेअं मिरेंगे 많 ऊद दुन मीडियम दो हुं देगे एक हो जा केस जदो अपने को लाइट रीफ्रेक्ट हुंदे बजाए रीफ्लेक्ट हो जेए तो उस प्रोसीज़न ओपा की नाम दिन्यां टोटल इंटरनल रिफ्लेक्षिन टॉटल इंटर्नल रिफ्लेक्शन मतलब देखो मतलब इंगल वडाइब इत्ते आ गया मतलब एवळा एंगल जी देन आल इसतया जेत्य तो से एंगल लुट किया जानदा है क्रीटिकल एंगल तो एगर मैं एंगल आफ इंसिडेंस क्रीटिकल तो वधा आदा तो एक Two-day ओ से मीडियम दे विछ रिफ्लेक्ट कर जाएंगी मतलब क्रीटिकल एंगल तो अगर मैं एंगल आफ इंसिदेंस बता आदा लाइट रीफ्रेक्ट मतलब थले दूसरे मीडियम ते जान दे बजायों की हो जाएगी जी उपपर ही रिफ्लेक्ट हो जाएगी एसे नू कहा जानदा है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन ता मतलब की आएगा अपना वान एंड थ्री मतलब वान एंड थ्री ऑप्शन नंबर ए ऑप्शन नंबर ए समझ आया या नहीं आया में नुए दास्जों पहला कि चलो जी देखो फिर अगे देखो की कहना चाहरे है पिक्चर देखो आँ मीडियम वान है आँ मीडियम टू है लाइट यह में जाके इद्धर बेंड होनी चाहिए दी सी बट ए की हो यह लाइट इद्धर हो ही की कहन दे आया अपने को रिफ्रेक्ट हो गई की हो गई रिफ्रेक्ट हो गई की हो गई गल समझ आ गई हिमांचु केंदे मेरा सही सी चलो जी वेरी गुड नजर निगा नहीं पैनी हो नहीं पई हो नहीं चलो जी अग्गे देख देख देखो जी तर्म वाइट कोल सम्टाइम्स रैफर तू विच आप दो फॉल्लिंग केंदे वाइट जेडा है गाए वाइट कोल तक कई वार केड़ी एनर्जी या फिर केड़ी इलेक्रिसिटी नू नाम दे दित्ता जानदा है तद दस दो जी वाइट कोल वाइट कोल केड़ी एनर्जी नू केहा जानदा है तश्यूबं बत्तरा दा पहला अंस्वर आ गया है ए बाक्की भी करो तफे तो नू दासी दिन ने आ एदा आंसर की आएगा हाइड्रो इलेक्रो इलेक्रिसिटी की आएगा हाइड्रो इलेक्रिसिटी हाइड्रो इलेक्रिसिटी हाइड्रो इलेक्रिसिटी नू ही कई बार वाइट कोल दा नाम दे दित्ता जानदा है देखो जी हाईड्रो इलेक्ट्रिसटी आ हुन दिया कीमे जैनरेट किती यह देख लो पानी पानी दे थुरू हुन दिया ठीक है जी वड़े डैम्स लगा दितने जान देने इलेक्ट्रिसटी प्रेड़्ूस करन वास्ते तो तो दे रारोक लितता है और तो परेशर तो देखो जी उन्य के रहे कि वाइट कोल क्यों नाम है था तो देखो देखो दट टर्म वाइट कोल वाज यूस फौर हईडरो उलेक्रिसिटी क्यों कि थे उन्दी सी पर्टीकुलरली इन यॉरप मतलब यॉरप दे विच एस नाम नू यूस किता गया सि बिकॉस क्यों यू सो इलावा एक आही सि जो की की करदहां किन किती सी फ्रेंच एंजिनियर और प्रोडियूस कर दा है बहुत ज्यादा एनरजी प्रोड्यूस कर दा है हां जी हिमाण चुट प्रोड्यूस मोर एनरजी देख लो जी देख लो की में की में फ्लो होई अंद है हाइडरो एलेक्रिसिटी प्रोड्यूस हुन दिये थो चलो जी अग्गे कर लिए तल्लाओ जी ब्लीचिंग पाउडर इस अ कमपाउड आप कें दे ब्लीचिंग पाउडर कादा कमपाउड है केल्शियम सोडियम, मेगनीशियम या फिर सल्फर इनना चोग कादा कमपाउड है दस्तो जी दस्तो ब्लीचिंग पाउडर ये थो बहुत बार दस्ता तो आंसर की आ रहे है शुकर रहे हैं अपने यह आंसर सही दिता है आटलीस आवल आंसर सही दिता है क्योंकि आप कराया होया है तो यह हैंदाएजी कैल्शियम कैल्शियम तेदा फॉर्मुला की होंदा ब्लीचिंग पाउडर दाता मैं दस दिन नहीं है कैल्शियम ओकसी क्लोराइड तो और नो बार पुरा नाम भी पूछलिता जानदा है कि दस्तो जी ब्लीचिंग पाउडर छे केड़ा कंपाउंड यूस हुंदा मैं तो डैटिस कैल्शियम ओकसी क्लोराइड, C-A-O-C-L-2, C-A-O-C-L-2, केल्शियम, ऑक्सी, क्लोराइड, फॉर्मुला भी याद रखना है, C-A-O-C-L-2, चलो जी, आप कुशी नहीं है जी, वैसी लगा रख्या है थोड़े वासे, किया है जी, ब्लीचिंग पाउडर वाइट कला दर दिखता है, ओके, तलाओ जी, ब्लीचिंग, क्यामिकल फॉर्मुला फॉर ब्लीचिंग पाउडर, मतलब केल्शियम हाइड्रोकसाइड नू जब क्लोरीन नाल रियक्ट करवाने हैं, तक केल्शियम ऑक्सी क्लोराइड बन जान दे, नाल वाटर बन जान दे, मतलब ये भी पुछा जा सकता है की, ब्लीचिंग पाउडर बंदा की दे नाल है, तब बंदा है जी, केल्शियम हाइड्रोकसाइड नाल, तेक कोश्चन होर त्यार हो गया तोड़े वास्ते, की, की एदा कॉमन नेम की होंदा है, केल्शियम हाइड्रोकसाइड मतलब C, A, O, H, ट्वाइस नू केहा जान दा है, स्लेट, लाइम, उन्दे विच जदो अपा क्लोरीन पौने हाँ, तक की बंद जान दा, केल्शियम, ऑक्सी, क्लोराइड, जीनू के अपा ब्लीचिंग पाउडर दें, नाम, नाल भी, जान दे हाँ, चलो, the modern periodic table has, can they modern periodic table को की या, दसो की है, can they science या, total किन्या classes हो गिया, यह ता मिन्नू भी नहीं गिंती, याद रोज लग दिया, जी सिर्फ, और सिर्फ संडे नू छटके, रोज science या, तुसी playlist चेक कर लिए, किन्या वीडियोज हो गिया, तद देख लो, जी एदा अंसर करो, एदा अंसर तो तुन्हों पता ही होना चाहिए, at least एदा अंसर सही सही देदे, तुके ना मारे हो, जी देची तुके मारन नू, मारन नू क्या सी होत्ते, तुसी तुके मारे भी है, इत्थे तुके ना मारे हो, कोई क्या रहा है B कोई क्या रहा है C कोई क्या रहा है A मतलब A B C तिन तरह दे आपनों आंस्वर देखनों मिल चुके हले कोई D कहना चांद है चले A आले था सही है B थे C आले कौन है अरे जी सिर्फ और सिर्फ सात्य पीरियम ने 18ए आजेगा जी सिर्फ और सिर्फ आप्शिन नंबर ए बिल्कुल सही है हां जी लॉग करता जी शुबम जी लॉग करता तल्लव जी आज सी अपना फिरियौड़ लकान तेबल अपना प्यारा पिरियौड़िक टेबल जीना कि तुसी पन्जाब हरी देख ले उना मेरे सावचा का जो रोज लगांदा उन्हें पंजाब वारी तक गिंति नल देखी ले आऊना की पिरियोडिक टेबल कित्दा ना दिखता है पीरेड नंबर वान टू थ्री फॉर फाइव सिक्स आ की हो गया फाइव टू थ्री फॉर फॉर फाइव सिक्स सेवन पीरेड हो गये तेदर गिंति निकरोंगे तै एड नंबर छी अठारा ने मतलब अठारा ग्रूप ने अठारा ग्रूप ने समझ आगई सबनू हां जी ए आप्शिन सी बिल्कुल सही आंसवसी पिरियोडिक टेबल देख लो जिन्ना ने पिरियोडिक टेबल आज जी तक नहीं देख्या तो नू दखा दिये हाँ कल जी विच आफ लगी जी तक भी जिन्ना ने वी शेशन नू शेयर नहीं किता है वो यह सेशन तक शेयर कार दो तो यह तो हो जलदी जलदी सेशन नू लाइक कर दो ओके ते आइस कोशन वाल ते आन देलो के अंदे टोटल ब्लॉक किने होंदे टोटल ब्लॉक चार उंदे है जी टोटल चार ब्लॉक होंदे ने यंठे आइस पीडी एफ देख लेने आवला बलॉक आवले ब्लॉक नु LAURA के हाजनदा है आवले के हाजनदा है पी आवले साले नु के हाजन दा है या धिड मिले लिन के हाजन दिया फबलॉक गल समझा गी तथ चलो जी पर हो सीजियं लेड'll गोल्ड शिलवर कर दे मेनूं साइंस जमा नहीं हों दी कुछ होड करो कुमर्स वल है मैं होड करनों की कहना चाहने मैं कुमर्स पढ़ा अनलाग जांग चाहिए अपा कुछ होड पढ़ा अनलाग जी टे आंसर डिफ्रेंट डिफ्रेंट आरे ने बड़ तो नुड़ंद सी खिषी देख़ी देख्या हो ना तोसी की बनाने हो ने चेन बनवाई होनी ठीक है तो कित्थों सॉफ्ट नजर आ दी तो नू तो जड़े गोल्ड कई हैं दे गोल्ड कित्थों सॉफ्ट हुंद है तो देखो ही मांशू की कह रहे है कि प्रेंका तुक्के ना लाओ सिल्वर आओ देखो आप गल्त का रहें जिड़ा सही का रहें उन्हानों द्वारा कह रहें गल्त तो डा अंसर जी सीजियम आएगा ऑप्शन नंबर यह आएगा सीजियम सब्तों सॉफ्ट मैटल मन्या देने कि तुसी कि देख्या गडित HER किसे वर नहीं देखिया तुसी है कि सिल्वर के तुसी चीन पौणने हो में शेंज आधेखो चेंज देखो चेंज है तुसीलवर काटने गया एंदियों गोल्ड भी तुसी चेन पानने और गोल्ड नों हाथ लाके देखलो सॉफ्ट हूं दिये कि तुस्ट मतलब आप तक गल्थ करने भाकिया नीगल तक आनए बड़ा बद्या सिस्टम अना वद्या झाज़ेगा सीजियम आएगा होर कुशणा टिकलाना सिल्वर गोल्ड लैद नहीं आएगा एधा अनस्वठीड अपने कोल सीजियम तोनों दखा आदें यह सीजियम कि दन ठीक है चलो जी आ देख लो जी सीजियम बहुत सॉफ्ट उन्दै मतलब इस पाणी तरह नजर आ रहे हुं दैं मतलब इन्ना सॉफ्ट हुंदा है कि पिरियोडीक टेवल नुई याद करना जो झाल एक नहीं चलो जी सीजियम हो गया विच आफ दे फॉल्लमिंग स्टेट्स आफ मैंटर है सब्सक्राइब कर दो थे इंटर मॉलिकुलर फोर्सेज मतलब जो भी आपने को मैटरे सॉलिड यह लिक्विड है तो ना दे जो पार्टीकल जुंदे यह न वह पार्टीकल दिवेचि जो फोर् तो अच्छा करन ओजला नाम देखो करन ओजला करन ओजला जी अपने क्लास देख आए बहुत वड़ी गाल अपने ले ठीक है तो यह कह रहे नहीं पुछ रहे हैं मैं जी एक क्या सीवी तुसी सानु एदस्यों की में में जा साइंस दा तर तो नूं में में ही करा रही है मैं तो कुछ कराई नहीं रही तब बिलकुल सही आंसर आया सब्दा आंसर की आएगा गैस की आएगा गैस गैस देविट जो फोर्सेज मतलब मॉलीक्यूल उन्देने बहुत दूर दूर उन्देने उन्ना नूम मतलब विच उना इंटरनली फोर्स बहुत काट लग दिया ने विचे भी तुरे फिर देया मतलब देखो जिए एक्जाम्पल दिने आ ठीक है कहीं अदे पेरेंट्स बहुत स्ट्रिक्ट उन्देने बहुत ज्यादा स्ट्रिक्ट उन्देने उन्ना नू करो बार निकलने निन दिन दे तो जित्ते बैठे ओ बैठी रहने ठीक है तो कहीं जिनना दे पेरेंट्स थोड़े ठीक हुंदे ने मतलब वो कहते चले तु बार तोरा फेरा भी करें ठीक है फिर ओ थोड़ा बहुत हिल डूल कर लेंदे मतलब पेरेंट्स पुछके चले गए नहीं गए तो उद्दान साव हो गया लिक्विड जा ता एक वो स्टूडेंट जिनना दे पेरेंट्स बहुत खुले डूले उन्दे वो अंदर ही नीवड दे ओ नए जवाक अंदर ही नीवड दे ठीक है तपर ओंदे जी गैस तो फून एक्जांपल समझ आगी शॉलीड लिक्विड ते गैस दी छीक है शॉलीड लिक्विड ते गैस देखो जी लिक्विड ग्यास आजी जित्ते टकाता उठी टिके पई है लिक्विड ओने जे माडा हिलिडूल कर सक देया ते ग्यासिज एता मतलब जमा आवारा हुंदे जिद्धर क्या दो दर ये तो रुपें देया ता एसी जी ओके जी अपना आंस्वर ते अपर लिक्विड अच्छ सब्सक्राइब करेंगे अपर सेकंड डाले हैं चलो जी सब्सक्राइब ठीक है सब्सक्राइब लिक्विड देने तो देखो जी विच अमंग दा फॉल्लिविंग आसर्स इस जैनरली यूज्ज आदा फॉर्स्ट हैं टेस्ट टू जजज वादर मैटल इस गोल्ड और नॉ होर मेटल है तो दस्तों जी होजा केड़ा एसिट पान नाल पता लग जांदा है कि आज माटीरियल है मैटल है गोल्ड है या नहीं है अ आनव ह是什麼 नाव जूझए है पहला असर आ गया हिमान शुदा नाइत्रिक पीद कहरे बी परमी श्रोंक नाश का सब शक्रों की ना या ले नाऑ ठीतल मतलब सब दार पकेड़ा असिड नाइत्रेस अ मथी आशिड आशिड आशिड्धिक सही है याशिड अच्चली की होंदा है नायट्रीक एसिड सब्थो स्रोंग एसिड मन्या जान दा है यह झाल रियक्षण वी बहुत फास्ट हुंदी है तो जदो वी ओ रियक्ट मतलब डुझे मैटल होंगे ओना यह तो बहुत पास्ती रियक्ट कर लेगा बद जदो गोल्ड से 8 नोबल मैट टेकिल नहीं करता मतलब नायट्रिक थीक के समझ आजेगे ल॔चि नाइट्रिक एसेड बिल्कुल तहीए गोल् से फर्क नहीं पाये गा गोल्ड थे फरक नहीं पाये गाज अग्गे आद देखलो जी नाइ्ट्रिक एसिड थेकिनाइट्रिक अपना सेशन इत्ते खतम हो चुक है जिनने भी इंपॉर्टेंट साइंस दे कोशिश किती है तो रोज क्लास जरूर लगाया करो जी तो बाद है थोड़ा एवी त्यान देना है सब्टो बाद उनद है जी नाइटरीक ऐसीड में तो बादसल्फ्यूरीक ऐसीड में दूविदा टिक है कोई गिला शिक्वा जो भी ये दस दो मिन्नु इत थे दो मिन्न तो ड्डी गल्ला मैं सुनूंगी ता फिर देखो जी अगर तो नूँ क्लास पसंद आंदी है ता बात तो बात शेयर करया करो जी बात तो बात लाइक करया करो ता मिन्नू कमेंट बॉक्स जरूर दस्तिया करो कि तो नूँ क्लास कितना लग दी वदिया लग दी या नहीं लग दी ओके जी कि चलो जी सबनू वधिया सब कुछ समझ आ गया है तो मेनू कमेंट बॉक्स ज़रूर दसने कि तो नू क्लास कितना लग दिया है फिर अपा मिल दें जी दो वजे केंदे आज मेरी फर्स्ट क्लास से कोई गाल नी दो वजे फिर जुड़े हो मैं अधी क्लास मैं अधी क्लास मतलब मैं सब्जेक्ट वदिया हुंदा है इंट्रस्टिंग सब्जेक्ट हुंदा है तक शायद तो नू साइंस ना लो बद मैंस पसंद आजे ठीक है जी ता सबने दो वजे जरूर जुड़ना है दो वजे अपनी डेली क्लास लग दी है मैं दी ते ओदे विच अपा सिख अधरे नंबर सीरीज मतलब कोई भी नंबर सीरीज आगे तुसी ओसनों सॉल्व जरूर कर पाऊंगे ओके जी हां जी क्लास कतम होगी तो फिर आज लई सारया नू तनवाद सारया नू ठैंक यू फिर मिलने हैं दो वजे मैं जी क्लास लेच फिर हुंदे लई सारया नू सश्यकाल जी